Hello students, welcome to YourPedia. मैं हूं जितेंद्र त्यागी और जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं आप सबके लिए हमेशा कोई एक अच्छी न्यूज़ लेके आता हूं। तो आज फिर एक न्यूज़ आपके लिए लेकर आया हूं, स्पेशली जो हरियाणा के स्टूडेंट्स हैं या जिन बच्चों ने HPSC का एग्ज़ाम क्लियर किया है लेक्चरर की पोस्ट के लिए, ठीक है। तो कल हमने एक वीडियो देखा था आप सभी ने, जिसमें हमने civil ब्रांच के बारे में डिस्कस किया था, ठीक है, और केमिकल के बारे में डिस्कस किया था कि उसमें उन्होंने इंटरव्यू का डेट अनाउंस कर दिया है HPSC ने लेक्चरर की पोस्ट के लिए, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन ने, ठीक है। तो अभी उनका नया नोटिफिकेशन आया है जिसमें उन्होंने जो अदर ब्रांचेज हैं उनके लिए भी इंटरव्यू शेड्यूल उन्होंने दे दिया है, ठीक है। तो क्या इंटरव्यू शेड्यूल है यहाँ पे हम देख सकते हैं, branch wise lecturer in food technology, ठीक है, सिक्सटीन ऑफ सितंबर। तो फूड टेक्नोलॉजी में आपका इंटरव्यू 16 तारीख को है। Lecturer in pharmacy, lecturer in textile technology, ये सारे 16 तारीख को है तीनों ब्रांच के इंटरव्यूज। उसके बाद ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लेक्चरर के लिए 17 तारीख को है, ठीक है, 17 सितंबर को। फोरमैन इंस्ट्रक्टर के लिए 17 तारीख को है। mechanical इंजीनियरिंग 18 से 20 चलेगा, ठीक है। और इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल 21 तारीख से चलेगा, 21 तारीख को टेंटेटिव डेट ऑफ इंटरव्यू, ठीक है। तो ये डेट्स आप चेक कर सकते हो और जो जो ब्रांच में आपने एग्जाम क्लियर किया है, ठीक है, सभी बच्चे इस चीज को नोट कर लें। Lecturer in applied science English 30 सितंबर को है इंटरव्यू। तो जिसको ज्यादा टाइम मिल रहा है उसके लिए अच्छी बात है, जिसको कम टाइम मिल रहा है उसको थोड़ा जल्दी से मेहनत करना है, ठीक है। तो ये सारे बच्चे शॉर्टलिस्ट किए गए हैं Interviews के लिए। तो सबसे पहले तो मैं जितने बच्चे इन ब्रांचेज में सेलेक्ट हुए हैं Interviews के लिए उन सभी को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत सारी शुभकामनाएं आप सबके अच्छे करियर के लिए, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि भाई इस इंटरव्यू के लिए क्या करना है हमें। रिटन एग्जाम एक मेन पार्ट था, टेक्निकल आपने वो क्लियर किया, ठीक है, ऑब्वियसली आपने अच्छी मेहनत की होगी उसमें और काफी अच्छी नॉलेज आपकी सब्जेक्ट की रही होगी। तो अब आता है कि उनमें से छटनी करनी है, उनको स्क्रूटनी उन बच्चों में से करनी है जो सारे इंटेलिजेंट बच्चे हैं, हार्ड वर्किंग बच्चे हैं। तो ये एक डिफिकल्ट टास्क है कि इंटेलिजेंट बच्चों में से और ज्यादा मतलब अच्छे बच्चे उनको चाहिए जो टीचर की पोस्ट के लिए, लेक्चरर की पोस्ट के लिए सुटेबल हों। तो उसका प्रोसीजर उन्होंने इंटरव्यू का रखा है। तो इंटरव्यू में जैसा जो बच्चा परफॉर्म करेगा अकॉर्डिंगली उसका वैसे ही फिर सिलेक्शन का चांस रहेगा, ओके। तो इंटरव्यू एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने जा रहा है आपके फाइनल अचीवमेंट में, जो भी आपको करियर अचीव करना है इस जॉब के थ्रू, उसमें इंटरव्यू का एक बहुत ही बड़ा रोल अब रहने वाला है, ठीक है। तो इंटरव्यू के लिए आप सभी को, जैसे आपने रिटन एग्जाम के लिए सीरियसली होकर ईमानदारी से मेहनत करके एग्जाम क्लियर किया है, उसी तरीके से अगला जो टाइम आपके पास है उस टाइम में आपको मेहनत करनी है। किसके लिए? इंटरव्यू के लिए। कोई टफ चीज नहीं है, ऐसा नहीं है कि नहीं कर पाओगे। जब आप रिटन एग्जाम क्लियर कर सकते हो तो इंटरव्यू भी क्लियर कर सकते हो, ठीक है ना।
सबके चांस है। कोई भी यहाँ पे बच्चा जिसका क्लियर हुआ है रिटन एग्जाम और जिसका नाम सिलेक्शन लिस्ट में आया है, वो सारे मतलब कैपेबल है इंटरव्यू क्लियर करने के लिए। बस उन बच्चों को अपने आप को प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो प्रिपेयर करने के लिए कुछ जनरल पॉइंट्स जो मैं पहले सिविल वाले बच्चों से भी डिस्कस कर चुका हूं, आप सब जो नई ब्रांच वाले बच्चे हैं, ठीक है ना, जो अभी प्रेजेंट है इस वीडियो को देख रहे हैं, उन सबको मैं बताना चाहता हूं कि एक तो अपना इंट्रोडक्शन का पार्ट बहुत स्ट्रॉन्ग करना है आपको, वो सबसे ज़्यादा रोल प्ले करता है कि आप अपने आप को प्रेजेंट कैसे करते हो, उसके अंदर क्या-क्या कंटेंट रखते हो, कैसे उसको बोलते हो, और उसके टाइम पे आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो किस तरीके से फ्लक्चुएट कर रहा है। तो कॉन्फिडेंस लेवल को मेंटेन रखना एक बहुत बड़ा टास्क होता है, ठीक है, उसको आपको प्रैक्टिस करना है। उसके अलावा आपकी फैमिली बैकग्राउंड के बारे में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो उसका आंसर क्या सुटेबल आंसर आप बना सकते हो, ये चीज़ ये इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा, ठीक है। उसके अलावा कुछ आपका सेक्शन जो टेक्निकल हो सकता है, लेकिन ज़्यादा सेक्शन नॉन टेक्निकल ही रहने वाला है अब इंटरव्यू के टाइम में। जनरल अवेयरनेस आपकी पर्सनैलिटी चेक करेंगे एक तरीके से, वो आपका सोचने का तरीका, बोलने का तरीका, रेस्पॉन्ड करने का तरीका, ठीक है ना, आपका एटीट्यूड किस तरीके का, ये सारी चीज़ें वो चेक करना चाहते हैं, जज करना चाहते हैं। एक इंटरव्यू का टाइम रहेगा 20-25 मिनट का इंटरव्यू जो आपका चलेगा, 15 से 25 मिनट, उसमें वो सारा जज करना चाहते हैं, ठीक है। तो आपको अपने आप को उन 15 या 20 मिनट का जो टाइम ड्यूरेशन है उसके लिए ऐसे प्रिपेयर करना है कि परफेक्ट आप अपना वहां पे पर, मतलब रोल प्ले करें, ओके। तो ये सारी चीजें अब आप कैसे करोगे उसके लिए आप खुद भी कर सकते हो इन सब चीजों पे वर्क, लेकिन एक अगर आप जल्दी कम टाइम आपके पास है और आपको ज़्यादा सर्च ना करना पड़े, अगर ऐसा आप चाहते हो तो उसके लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म आप सभी जानते हैं कि YourPedia Education इंटरव्यू के मामले में यूनिक प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रिपेयर करता है कि कैसे अलग-अलग पीएसयूज के अलग-अलग जो आपकी स्टेट सर्विसेज एजेंसीज होती हैं उनके इंटरव्यूज को क्लियर कैसे किया जाए, उसके लिए अपने आप को कैसे ट्रेन किया जाए, इन सब चीज़ों पे YourPedia वर्क करता है और काफ़ी काफ़ी टाइम से एक अच्छा एक्सपीरियंस गेन किया है। बहुत सारे बच्चों ने इसका बेनिफिट लिया और अच्छा करियर अचीव किया है, ठीक है। तो आप में से जो भी इंटरेस्टेड बच्चे हैं वो स्क्रीन पे एक नंबर आपको दिखाई देगा, उस नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, YourPedia Education की वेबसाइट विजिट कर सकते हैं और आप बात कर सकते हैं एग्जीक्यूटिव से regarding how to enroll this interview modules. Okay, dedicated interview module for HPSC, जो ये लेक्चरर की पोस्ट है, आप सभी ब्रांचेज में जितनी भी ब्रांच इसमें निकली है ऑलमोस्ट सभी ब्रांच में डेडिकेटेड इंटरव्यू मॉड्यूल जिसके अंदर बहुत सारी चीजें रहती हैं, जिसमें इंडिविजुअल आपको एचआर के स्लॉट्स मिलते हैं, आप एचआर एक मेंटर रहेंगे आपसे, वो आपका जैसे रियल इंटरव्यू होता है वैसे आपका इंटरव्यू लेंगे और उसमें जब आप रेस्पॉन्ड करोगे आपको फीडबैक प्रोवाइड करेंगे प्रॉपर, कहाँ पे आपको वर्क करना है, किन चीज़ों पे, किन चीज़ों पे आपको इंप्रूवमेंट करना है, ठीक है। उसके अलावा आपके जो क्या कहते हैं टेक्निकल सब्जेक्ट आपके जो भी रहे हैं, जिस ब्रांच में आपने पेपर क्लियर किया है उसके स्नैप इंटरव्यूज, मॉक इंटरव्यूज, तो डिफरेंट मॉड्यूल्स में अलग-अलग फैसिलिटीज रहती है, आप इन सब का बेनिफिट ले सकते हो। टाइम आपके पास यही है, एक महीने का टाइम, किसी के पास 15 दिन का टाइम, किसी के पास 10 दिन का टाइम, तो इसको प्रॉपरली यूटिलाइज करो। Okay, all the best all of you.